ओम सिरी गनेशा आइनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 नवंबर गुद्वार के रासी फल्क के बारे में कि हादिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज विद्ध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सफलता मिलने की पूरी संभावना है इसलिए अपनी पढ़ाई के परती एकाग रचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे 37,000 दोस्तों किसी धार्मिक प्रवर्ति के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कार के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से जादा आपको प्राप्त होंगे धार में कार के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में है, इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से, घर परिवार में आज खुसी का माहूल रहेगा आपकी मेहनत वे परिश्रम से कोई महत्पूर्ण कर रहे आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शला और शयोग आपकी खोई हुई प्रतिष्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं मिलने के अनिको योग हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है बनते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी वज़े से आपके स्वाबिमान को भी ठेस पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियों पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूरवक सुल्जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास गरें परंत रही है साथी साथ आज अधिक तर समय घर से बाहर व्यतित करना पड़ सकता है परंतु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्वक है कोई भी अनुचित कार रहें और आपका क्रोध पूर्ण वहवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है शाफदान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथी साथ किसी निकट संबंदी से भी मतबेद होने की आज पूरी दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लव लैफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों विवाहित जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल है परिवारिक गति विद्यो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पती-पतिनी के संबंदों में मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कार्रे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आ दोस्तो आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कार्रे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गल्ती होने की भी आज संभव नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती हैं आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभावना हैं कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूझ भूज से काम लें लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे सम का आप भरपूर सद्यूप्यों करें दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परन्तु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिरती थोड़ा सावधान रहने की वियाव सकता है अन्यत्रा अधिकारी वर्ग की नाराज के अनुचित कारों को करने से आपको बचना होगा दोस्तों प्रॉपर्टी से संब्धित कारों में पेपर वर्क पर आप अधिक ध्यान दें जरासी सावधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचा सकती है नोकरी पेशा व्यक्तियों से बौस्वे अधिकारी वर् से चोट लगनी की संब्भावना बन सकती है इसलिए आज आप अत्यादिक सावधानी बरते हैं वैसे आज आपका स्वास्त बहुत ही अच्छा रहेगा साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस तो एक कांसे की आपको ठाली लेनी है उस ठाली में आपको चंदन से ओम गंग गणपते नमहा लिखकर इसके बाद आप इस ठाली में पांच बूंदी के लड़ू रखकर नजदीक के भगवान श्री गनेश जी के मंदर में जाकर दान करें क्या दूस्त ऐसा करने से आपके के लिए बहुती सुभयोग बनते हैं और भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होते हैं और भक्तों के समस्ट कष्टों को दूर करते हैं जा दोस्तों आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विसेस लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान श्री गने सबस्टे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद